अस्सलाम वालेकुम, welcome to my channel. आज मैं आपसे शेयर करूंगी पोटैटो स्प्रिंग रोल्स की रेसिपी। स्टार्ट करते हैं। बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। आधा किलो आलू को पानी में बॉईल कर लेना है। Potatoes की पील रिमूव करके फिर बॉईल कर लें, इस तरह आपको आसानी होगी, बाद में आपको पील रिमूव नहीं करनी पड़ेगी। Potatoes को मैश कर लेंगे। ध्यान रखें कि आपने गर्म Potatoes को ही मैश कर लेना है, क्योंकि ठंडे होकर ये अच्छे तरीके से मैश नहीं होते। One tablespoon ginger and garlic powder, one tablespoon salt और according to your taste, half of tablespoon red chilli powder and कुटी हुई लाल मिर्च, हाफ हाफ टेबल स्पून ज़ीरा और साबुत सूखा धनिया, काली मिर्च और Garam Masala हाफ टेबल स्पून, कलौंजी अजवाइन वन टीस्पून, हरी मिर्चें बारीक कुतरी हुई और हरा धनिया। इन सबको अब हम अच्छे तरीके से मिक्स कर लेंगे। अगर आप मेरे चैनल पर न्यू हैं तो चैनल को सब्सक्राइब कर लें। वीडियो पसंद आए तो वीडियो को लाइक कर लें और कमेंट में मुझे बताएं कि आपको मेरी वीडियो कैसी लगी। बेल आइकन को प्रेस करना मत भूलिएगा ताकि मेरी हर आने वाली वीडियो का नोटिफिकेशन आपको मिल जाए। अब हम इसमें ऐड करेंगे चिकन और अच्छे तरीके से इसको मिक्स कर लेंगे। ब्रेड रेडी करने के लिए आपने इसको पहले स्टीम दे लेनी है। मैं वो रिकॉर्ड नहीं कर सकी थी, तो आपने कोई भी बर्तन लेना है और उसमें ब्रेड्स को रख देना है। पाँच मिनट के लिए उसको स्टीम देनी है। Then फिर आपने इसमें फिलिंग करनी है। इस तरह आपकी ब्रेड टूटेगी नहीं, क्योंकि अगर आप सिंपली ब्रेड को रोल बना लेंगे तो आपकी ब्रेड जो है वो टूट जाएगी। तो आपने इस बात का ख़ास ख्याल रखना है। ये देखिए मैं फ़ोल्ड कर रही हूँ और मेरी ब्रेड जो है वो टूटेगी नहीं, क्योंकि इसको मैंने स्टीम दी है। इसी तरह के मज़ीद हैक्स के लिए आपने मेरे चैनल को सब्सक्राइब कर लेना है। कोटिंग के लिए सबसे पहले मैंने यहाँ पर अंडा लिया है, इसको फेंट लिया है। अच्छे से इसको चारों तरफ से और साइडों से हम कोट कर लेंगे। ब्रेड क्रम्स लेंगे। ये मैंने ब्रेड क्रम्स घर पर ही बनाए थे, इसकी भी रेसिपी मैं जल्द शेयर करूँगी। बहुत क्रिस्पी, बहुत यम्मी आपके स्प्रिंग रोल्स मिलेंगे। डीप फ्राई आपने इसको नहीं करना, बस हल्के से ऑयल में आपने इसको फ्राई करना है। देखिए कितने मज़ेदार, कितने खस्ता बने हैं। मिलते हैं नेक्स्ट रेसिपी के साथ अगली वीडियो में। अल्लाह हाफिज़।